आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
ATPase enzyme required for muscle contraction is located in. पूछा गया है जो ATPase enzyme होता है, यानी जहां से एटीपी जो है वो जनरेट होता है और जहां से एनर्जी जो है वो प्रोवाइड होता है फॉर द मसल कॉन्ट्रैक्शन या फिर रिलैक्सेशन, वो कौन से पार्ट से होता है। तो बेसिकली अगर देखा जाए तो एटीपी जो रिलीज होता है वो होता है मायोसिन पार्ट से। मायोसिन जो है ये क्या करता है, तो ये थिक फिलामेंट को बनाते हैं और जो थिक फिलामेंट होते हैं बॉडी के या फिर मसल्स के, वो क्या करते हैं, तो वो हाइड्रोलाइज करते हैं किसको, एटीपी को, जिससे कि एनर्जी जो है वो जनरेट होता है और यही एनर्जी जो है वो मसल कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन में, कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्सेशन ऑफ मसल में हेल्प करते हैं। तो इसी वजह से मायोसिन में ही क्या होता है कि एटीपी एंजाइम जो है वो पाए जाते हैं। अब बाकी भी डिस्कस कर लेते हैं। तो पहला है एक्टिनिन। एक्टिनिन का काम क्या रहता है, तो ये एक्टिन फिलामेंट्स को क्या करते हैं, एक साथ अटैच करते हैं और इसको बंडल बनाते हैं। Attaches actin filament and forms bundle. Next है ट्रोपोनिन। तो ट्रोपोनिन क्या करता है, तो ये कैल्शियम को रेगुलेशन करता है या फिर कैल्शियम के रेगुलेशन से कॉन्ट्रैक्शन को आगे बढ़ाता है, मस्कुलर कॉन्ट्रैक्शन को। नेक्स्ट है एक्टिन। तो एक्टिन का मेन काम होता है क्रॉस ब्रिज फॉर्म करना, जिससे कि मस्कुलर कॉन्ट्रैक्शन होता है और आगे वायबल या फिर आगे जो मस्कुलर कॉन्ट्रैक्शन है उसको आगे लेके जाने में या फिर रिलैक्सेशन के टाइम में एक्टिन फिलामेंट्स जो है वो हेल्प करते हैं। और ये सभी जो है वो मसल में पाए जाते हैं जो कि एक प्रॉपर कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन को टेक प्लेस कराते हैं। तो हमारा करेक्ट आंसर जो एटीपी एंजाइम के लिए होगा वो हो जाएगा मायोसिन, जो कि यहाँ पे थर्ड ऑप्शन है।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।